हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, ये best penny share to buy now in 2021 हो सकता है, that can provide a good amount of return in couple of month, right. तो दोस्तों, ये स्टॉक तो आपको याद होगा, Stampede Capital SCAPDVR, जो मैंने आपको इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के माध्यम से चार्ट दिया था जिसमें एक flag pattern बन रहा था। तो वो फ्लैग का चार्ट आपको अभी स्क्रीन में दिख जाएगा। उसमें मैंने आपको क्लियर मेंशन किया था कि एक रुपये साठ पैसे जब ये breakout होगा तो ये स्टॉक एक आपको अच्छे रिटर्न देके जा सकता है। तो अब फाइनली इस स्टॉक ने breakout दे चुका है एक रुपये साठ पैसे के ऊपर। तो दोस्तों, इस स्टॉक में काफ़ी अच्छे टारगेट और लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। ये रीजन जानने के लिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक देख के जाना, और हो सके ना तो वीडियो को थोड़ा देख लेना, इसमें आपके साथ शेयर करूँगा। रिस्क ही सब कुछ होता है, ठीक है। अगर मार्केट में आपको अपना रिस्क पता है तो काम कीजिए, नहीं पता तो अपना रिस्क पहले निकालिए। वीडियो को अंत तक देखना, काफ़ी कुछ सीखने को मिल सकता है। तो जब टाइम मिलेगा तभी इस वीडियो को देखना, अदरवाइज़ अभी छोड़ दो अगर टाइम नहीं है तो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो में लाइक कर सकते हो, लाइक हमारे लिए अप्रिशिएट गिफ्ट होता है, राइट। और शेयर कर सकते हो टेलीग्राम में, ट्विटर में, व्हाट्सएप में, जहां आप शेयर कर सकते हो वहां शेयर कीजिए। और जितना मेरे से हो सकता है आपके लिए मैं डेफिनेटली हेल्प करूंगा। नीचे कमेंट करके आप बता सकते हो कि आपका कौन से स्टॉक में ट्रैप हो रखा हो, क्या हो रखा है, नीचे शेयर कीजिए, डेफिनेटली रिप्लाई मिलेगा और आपकी हेल्प की जाएगी। तो अब स्टॉक के बारे में चर्चा करने से पहले कुछ होल्डिंग, मतलब कुछ स्विंग ट्रेड मेरे खुद के थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए थे, ठीक है। तो उनके बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि बहुत लोगों ने उनको बाय भी किया है, मैंने भी थोड़ा बाय किया है, ठीक है। वैसे मैं बाय करने की सलाह बिल्कुल नहीं देता हूँ, जो भी वीडियोस होते हैं एजुकेशन पर्पज़ से बनाए जाते हैं, लेकिन बहुत बहुत सारे लोग फिर भी बाय कर लेते हैं, मुझे पता है लोग करते हैं। तो चलिए, मेरी एक थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, दिखा देता हूँ। ये स्टॉक कुछ मैंने आपको दिए थे, ठीक है। अब ये मत पूछो मेरी होल्डिंग कितनी है, मेरा क्या कुछ है, वो मत जानो, उस, उसके जानने की आपको आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ इतना जानो कि मार्केट में ना सिर्फ रिस्क काम करता है। मार्केट में आपको अपना रिस्क पता होना चाहिए। मैंने आपको एक लाइन बोली शुरू में, मार्केट में आपको अपना रिस्क पता होना चाहिए। अगर मार्केट में आपको अपना रिस्क नहीं पता ना तो मार्केट में काम मत करो। मार्केट अभी चल रही है चौदह हज़ार पाँच सौ के आसपास, ठीक है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि चौदह हज़ार पाँच सौ में मैं एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करूँ तो वो जस्टिफाई नहीं है, वहाँ पर इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है। इन्वेस्टमेंट सात हज़ार आठ हज़ार के लेवल में, में करनी थी, जहाँ पर मैंने आपके ट्विटर के माध्यम से बहुत सारे स्टॉक दिए भी थे, राइट। तो यहाँ पर आपको अब स्विंग ट्रेड करनी है। स्विंग ट्रेड मतलब आपको मार्केट में अपॉर्चुनिटी निकालनी है जहाँ पर आपको पैसा बन सकता है। या तो आप इंटरडे करो, अगर आप कर सकते हो इंटरडे, उसे मैं सलाह नहीं दूंगा इंटरडे की। इंटरडे करने के लिए आपके पास बहुत सारी नॉलेज होनी चाहिए, स्किल होनी चाहिए, ठीक है। तो आप स्विंग ट्रेड कर सकते हो। तो स्विंग ट्रेड करने के लिए आपको प्रॉपर स्टॉप लॉस और टारगेट पता होना चाहिए। साथ में सबसे ऊपर होता है स्विंग ट्रेड करने के लिए आपको अपना रिस्क पता होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको अपना रिस्क नहीं पता तो मार्केट में काम मत करो। रिस्क मतलब क्या होता है कि आपकी जो कैपिटल है, आप अपने कैपिटल का कितना पार्ट स्टॉक में खोने के लिए रेडी हो। प्रॉफिट की बात मैं नहीं करूंगा, मार्केट में कहीं प्रॉफिट की बात मत किया करो, पहले अपना लॉस की बात किया करो कि मुझे एक स्टॉक में अगर बाय कर रहा हूँ तो मुझे वहाँ पर कितना लॉस हो सकता है, उसके ऊपर ध्यान दिया करो। प्रॉफिट बाय प्रोडक्ट है, वो खुद आ जाएगा। टैक्स मैको जैसे आपको पता है, ये हमने आपको तेईस रुपये के आसपास दिया था, सत्ताईस रुपये तक गया था, ठीक है। तो अभी हमें लॉस हो रहा है परसेंट का। तो अब सुनो बात एक बार, हर किसी का वीडियो तो नहीं बना पाऊंगा, लेकिन इस वीडियो के अंत में इन सब स्टॉक का अपडेटेड चार्ट दे दूंगा कि अब इसका जो स्टॉप लॉस है, जो मॉडिफाइड स्टॉप लॉस है वो क्या होगा, वो चार्ट में आपको वीडियो के अंत में मिल जाएगा, तो वहाँ से देख लेना आप। देखो तो टैक्स मैको में हमारा breakout हो गया था, तो ये हमारा बाय एक्टिव हुआ था, इसने हमें रिटर्न भी दी थी ट्वेंटी परसेंट की, मैंने प्रॉफिट बुक भी नहीं किया, ठीक है। अब आपने किया नहीं किया मुझे नहीं पता। बाल फार्मा में मैंने आपको बोला था रिक्स है इसमें, मतलब कि इकसठ रुपये के ऊपर ये हमारा breakout करेगा, तो इसमें इकसठ रुपये का breakout नहीं दिया अभी तक, तो मतलब इसमें हमारा ट्रेड एक्टिव नहीं हुआ है। ये मैंने बाई कर लिया था क्योंकि मुझे अपना रिस्क पता है। तो भी है नॉर्बी करके है, ठीक है। इसका जो breakout था नौ रुपये तीस पैसे के ऊपर था, मेरे ख्याल से इसमें breakout हो गया था, ठीक है। तो इसमें भी हमें अभी लॉस ही हो रहा है, इसका भी अपडेट चार्ट मैं आपको दे दूंगा। और मॉर्फन लैब तो पुराना स्टॉक है, इसको रहने दो, ये दो महीने से मैंने होल्ड करा हुआ है, इसको आप रहने दो। ये नागा भी आप रहने दो, ये भी आपको मैंने नहीं दिया था, ठीक है। और ये विविड मीडिया लैब दिया था मैंने आपको, इसमें भी स्टॉक में भी हमारा breakout नहीं हुआ था। अभी तक दो बार हाई लगाया उन्नीस रुपये पैंतीस पैसे का, लेकिन उन्नीस रुपये चालीस पैसे और उन्नीस रुपये साठ पैसे के ऊपर एक अभी तक breakout उसने एक बार भी नहीं दिया, मतलब इसमें हमारा ट्रेड एक्टिव नहीं हुआ था। ये अगर आपने रिस्क लिया होगा पहले, जैसे मैंने बताया था, रिस्क ले सकते हो, अगर आप रिस्क जो रिक्सी ट्रेडर है वो रिस्क ले सकते हैं, लेकिन जो सेफ ट्रेडर है उनको बाय करना था उन्नीस रुपये साठ पैसे के ऊपर, तो इसमें हमारा अभी तक ट्रेड एक्टिव नहीं हुआ है, ठीक है। मैंने ले लिया था, मुझे अपना रिस्क पता है भाई, ठीक है। तो इनका जो अपडेट चार्ट होगा स्टॉप लॉस का मैं आपको दे दूंगा लास्ट में, ठीक है, तो देख लेना। और रदान दिया था मैंने आपको एक रुपये पंद्रह पैसे के आसपास, मैंने एक रुपये पच्चीस पैसे के आसपास बाई किया था, तो इसमें भी हमें अभी लॉस हो रहा है। तो इन सब में अभी देखो ये हो रहा है लॉस। तो यहाँ पर ये बना बताने का क्या पर्पज़ है, पर्पज़ ये है, उद्देश्य ये है कि देखो लास्ट मंथ December के महीने में, ठीक है, हमें अच्छी खासी रिटर्न आई थी हमारे स्विंग ट्रेड स्टॉक से। जैसे खांड वाला सिक्योरिटी था हंड्रेड परसेंट, सैंटेक्स था फिफ्टी परसेंट, बी सी पी था ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट। तो उन स्टॉक में हमने प्रॉफिट बुक ऑलमोस्ट कर लिया था, और वो स्टॉक बल्कि मेरे अभी तक पोर्टफोलियो में पड़े हुए हैं, अभी आपको स्क्रीन में दिख जाएंगे, वो स्टॉक अभी फ्लैश हो जाएंगे कितनी रिटर्न में आ रही है, ठीक है। वो स्टॉक अभी तक मैंने होल्ड कर रखे हैं, मतलब कि मैंने जो मेरा कैपिटल था ना उस स्टॉक्स में मैंने वो निकाल लिया है, बाकी मैंने प्रॉफिट मार्केट में रहने दिया है। किसी महीने आपको स्विंग ट्रेड पर अच्छा बनेगा, किसी दिन आपको नहीं बनेगा। तो यहाँ पर पर्पज़ ये बताने का कि भाई अपना ना अपना रिस्क ध्यान रखो आप हमेशा, मतलब आप हमेशा अपना रिस्क ध्यान रखो। अगर एक स्टॉक को बाय कर रहे हो ना तो पूरा का पूरा कैपिटल उसमें इन्वेस्ट मत करो, कोई भी स्टॉक हो, penny stock हो या कुछ भी हो। तो ये छोटा सा अपडेट देना था, इनके अपडेटेड चार्ट आपको वीडियो के अंत में मिल जाएंगे। वीडियो काफ़ी लंबा हो सकता है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। तो अब लेके चलता हूँ अब हमारे स्टॉक की तरफ।
तो हमारा जो स्टॉक है भाई, ये स्टॉक है Stampede Capital, N S C B S C दोनों में लिस्टेड है। चार्ट के माध्यम से आपको 10-15 दिन पहले अपडेट किया था, एक flag pattern बन रहा अच्छा सा। जब ये breakout होगा flag pattern, आप उसको बाय करके चल सकते हो। अगर आपने पहले बाय कर लिया तो बढ़िया है, ठीक है। अभी करंट प्राइस चल रहा है एक रुपये साठ पैसे के ऊपर ही चल रहा है अभी आप, ठीक है, देख लेना। और हाई आप देख सकते हो एक रुपये बयासी पैसे के आसपास है, लो है पंद्रह पैसे, और मार्केट कैप इसका के एट पॉइंट एट सेवन के आसपास है। तो क्या स्टॉक आपको बाय करके चलना चाहिए, देख लेते हैं चार्ट में क्या मुझे अच्छा लग रहा है और क्या इसके प्रॉफिट एंड लॉस है। इसके मैंने ये प्रॉफिट एंड लॉस खोल रखे हैं, देख सकते हो क्वार्टर में इसकी रेवेन्यू मात्र चौंसठ लाख के आसपास थी और जो नेट प्रॉफिट था माइनस में था। कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है, इतना खास कंपनी नहीं है, ठीक है। डिसाइड आप कर लो आपको बाय करना है नहीं करना है। लेकिन, लेकिन जो स्टॉक को मेरा देने का पर्पस है क्यों देखो, चार्ट के अकॉर्डिंग स्टॉक अच्छा लग रहा है। दूसरा रीजन है इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न, ठीक है। आप अगर आप देखोगे प्रमोटर्स में ये फोर्टी टू थ्री परसेंट की होल्डिंग थी, लेकिन देखिए मार्च 2020 में उन्होंने अपनी होल्डिंग पूरी की पूरी बेच दी और ये बेची किसको, पब्लिक को उन्होंने बेच दी मार्च 2020 में, ठीक है। और देखिए दोबारा से लास्ट सितंबर क्वार्टर में क्या हुआ है, इनकी होल्डिंग मात्र पॉइंट वन सेवन के आसपास थी और पब्लिक के बाद 98% की होल्डिंग थी। लेकिन देखिए December में क्या हुआ है, December quarter में जो promoter की होल्डिंग है 43% बढ़ गई है। मतलब प्रमोटर्स ने पब्लिक से माल खरीद लिया है दोबारा से वापसी। तो कुछ ना कुछ तो उसमें हुआ होगा कि promoter को लग रहा है कि स्टॉक में वैल्यू, इसलिए उन्होंने दोबारा से पब्लिक से माल बाय कर लिया है। तो ये स्टॉक मुझे भी बहुत लगा कि यार इन्होंने सच में क्या इन्होंने होल्डिंग बाय करी है, इन्होंने इस पब्लिक से नहीं करी है। तो मैंने इसकी बी एस सी का एक खोला हुआ, उसमें मुझे दिखा कि हाँ इन्होंने बाय करी है, आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि यार कंफर्मेशन जरूरी है ना, क्योंकि पता क्या पता वेबसाइट फेक दे रही हो। एस में शेयर पैटर्न शो हो रहा है, वहाँ पे दिखा दूँगा, आप ये देख लेना कि हाँ promoter की पहले होल्डिंग पॉइंट वन सेवन थी, अब December के क्वार्टर में उन्होंने बाय करी है। अभी आपको स्क्रीन चार्ट दिख जाएगा तो देख लेना आप, ठीक है। दोस्तों ये स्टॉक को देने का पर्पस सिंपल यही है कि भाई प्रमोटर्स ने ऑलमोस्ट अपनी होल्डिंग 43% के आसपास बढ़ा ली है, जो होल्डिंग पहले मात्र 1% से भी नीचे थी। दोस्तों एक बार बात कर लेते हैं स्टॉक टिकट टाइप के अकॉर्डिंग कैसा लगता है। तो दोस्तों टिकट टाइप के अकॉर्डिंग एंट्री पॉइंट अच्छा है, राइट, और नो रेड फ्लैग में आता है, मतलब A S M G S M list में नहीं है। तो डेफिनेटली आप देख सकते हो कि हाल फिलहाल में जो डिलीवरी परसेंटेज हुआ है वो कितना अच्छा इंक्रीज हुआ है। आप देख सकते हैं 21 जनवरी के आसपास ऑलमोस्ट 96% के आसपास क्वांटिटी डिलीवर की गई है 100% में से, तो काफ़ी बड़ा नंबर है और डिलीवरी लगातार परसेंटेज इंक्रीज हो रहा है स्टॉक में, आप देख सकते हो, ठीक है। अच्छा, और दोस्तों चार्ट के अकॉर्डिंग स्टॉक काफ़ी अच्छा लगता है, आप देख सकते हो चार्ट में आपको दिख रहा होगा इसने एक अच्छा खासा breakout दिया है एक रुपये साठ पैसे के आसपास। पहले ही एक रुपये साठ पैसे का एक रेजिस्टेंस था, लगातार उसको फेस कर रहा था, आज इसने इसको तोड़ दिया है। अगर आपको मौका मिलता है तो एक रुपये सत्तर पैसे के आसपास बाय करके चल सकते हो, ये आपको अच्छे रिटर्न दिखा सकता है मेरे हिसाब से, ठीक है। अगर, अगर आप टारगेट का बात करते हो इसमें तो टारगेट के लिए वेट कर सकते हो दो रुपये के टारगेट के आसपास, और टी टू जो होगा हमारा इसमें दो रुपये चालीस पैसे के आसपास, ठीक है। स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो इसमें
एक रुपये बीस पैसे के नीचे।
अब आप बोलोगे सर ये तो अपर सर्किट में है। देखो दोस्तों, ये पहले मैंने आपको अपडेट कर दिया था कि ये एक breakout हो सकता है flag pattern, तो आपको नज़र में रखना चाहिए था। आपको भी थोड़ा काम तो मेहनत तो करनी पड़ेगी ना। तो क्या करें, इसमें मैंने देखा इसमें ट्रेडिंग हो रही है बेसिकली, ठीक है। इसका अपर सर्किट बार बार खुलता है और बार बार लग जाता है, तो अगर आप चाहो तो बाय कर सकते हो। मैंने इस स्टॉक को भाई सच बताऊँ तो मैंने इसको स्टॉक को पहले बाय करके रखा हुआ है, करके रखा हुआ है एक रुपये चालीस तैंतालीस पैसे के आसपास। जब मैंने आपको इंस्टाग्राम में अपडेट किया था ना, तभी मैंने ये बाय करके रखा हुआ दो हफ्ते तीन हफ्ते से, ठीक है। तो आपको स्क्रीन में दिख जाएगा मेरा स्क्रीनशॉट कि मैंने कब बाय किया था, ठीक है भाई। तो भाई यहाँ तक अगर वीडियो देखा है, अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। शेयर कर सकते हो ट्विटर, टेलीग्राम और कहीं भी जहाँ आपको अच्छा लगता है वहाँ शेयर कर दो। और कुछ अगर जानना है क्वेश्चन नीचे कमेंट करो, डेफिनेटली रिप्लाई कर दूंगा। आ, बाकी मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out. और एक बात, एक बात को ध्यान रखना, मार्केट में डर नहीं, रिस्क काम करता है।